प्रदेश के मुख्यमंत्री की जनकल्यानकाई योजनाओं में एक है धन्मंतरी जनरीक मेडिकल स्टोर जिसमें सभी दवाओं पर पसपन प्रतिशत की छूट उपलब्ध है। इसी के विस्तारी करन के तहद भिलाई में धनवंतरी जनरीक मेडिकल इस्टोर का पाचवा यूनिट लार बहादुर शास्त्री शास की चिकिसालाय परिसर में हुआ 36 प्रदेश के मुख्यमंत्री भुपेस बगेल ने धनवंत्री जेनरीक मेडिकल इस्टोर योजना के तहद अपने प्रदेश वासियों को बेहद रहत पहुचाई है इस योजना के तहद इस दवाई दुकानों में मिलने वाली सभी दवाओं पर लगबग 55% की छूट उपलब्ध होती है और अब तक भिलाई शहर में इसके चार आउटलेट खोले जा चुके हैं सोबार को इस योजना का विस्तार करते हुए भिलाई छेतर के लाल बाहदुर सास्तरी सास की अस्पताल पर इसर के अंदर धनवंतरी जनरिक मेडिकल श्टोर का पांचवा आउटलेट प्राराम किया गया मेडिकल श्टोर का सुबारम निकम भिलाई के महापा और नीरजपाल ने विदिवत फीता काट कर किया धनवंतरी जनरिक मेडिकल श्टोर के पांचवे आउटलेट की शुरुवात के बाद अब सास्की अस्पताल पहुँचे लोगों को भी काफी आसानी से 55% छूट के साथ दमाय उपलब्द हो पाएंगी निगम भिलाई के महापा और नीरजपाल ने प्रदेश के मुक्या अबुपेश बगेल का हिर्ज़ से अभार जताया है कि इस तरह की जनकल्ले अनकारी योजनाओं का लाप प्रदेश वासियों को निरंतर मिल रहा है यह मानी मुख्यमंत्री जी की सोच के नुरूप यह नगरनिकम मिलाई में धन्मंत्री मेडिकल स्टोर की यह पाथवे मेडिकल स्टोर का गाटन आज हो रहा है बातन पर हम लोग सब उनका अभारवेकश करते है बुरे मगर निकम बिणाई परिवाद की तरफ से और इसका उपयोग विलाई की जनता को जितना अच्छा मिल सके इसी उमीद से हम आगे भी फिरंतर ये दुकानों का फरम जारी रखती है ये दुका जो MRP पे जो MRP पे दवाईया जो है उससे 55% सस्जिदर पे यहां दवाईया उपलब दोपाएंगी और क्योंकि ये लालबादुर सास्त्री हॉस्पिटल के साथ जुड़ी हुई है जहां पर बहुत ज्यादा संख्या में मरी जाते हैं उनको इसका लाब मिल रहा है प्रदेश के मुख्या भुपेस बगेल की ऐसी कई जन कल्ले अनकारी योजनाय प्रदेश भर में चलाई जा रही है जिसका लाब पूरे प्रदेश वास्यों को बखू भी मिल भी रहा है प्रदु कुछ योजनाय अभी भी शुरू होने के बाद ठंडे बस्ते में पड़ी हुई हैं जिसे संग्यान में लेते हुए उसे भी उसमें भी निरंतरता लानी की जरूरत है जिससे उन योजनाओं का लाब भी आम जन्मानस को मिल सके ग्रेंड एसीन न्यूस के लिए भिलाई से संतोष शर्मागी रिपोर्ट